नमस्कार, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आपने बचपन में अपने पेरेंट्स से सुना ही होगा कि किसी भी फल के बीज को न निगलें, नहीं तो पेट में पेड़ उग जाएंगे। ये तो सिर्फ बच्चों को डराने के लिए कहा जाता था, जिससे वो बीज को न निगलें। लेकिन इसी बात से मेल खाता एक मामला सामने आया है, जहां एक आदमी के शरीर के अंदर सचमुच पेड़ उग गया। चौंकिए मत, ये हकीकत है, जिसे देखकर डॉक्टर्स भी हैरान रह गए। ये मामला रशिया से सामने आया है, जहां एक आदमी को सीने में तेज दर्द की शिकायत थी और खांसी आने पर मुंह से खून आ रहा था। उसने जब ये बात डॉक्टर्स को बताई तो डॉक्टर्स ने उसका एक्सरे निकाला, जिसमें डॉक्टर्स को शख्स के फेफड़ों में ट्यूमर जैसा कुछ दिखा। डॉक्टरों को यकीन हो गया कि उस शख्स को कैंसर है। उरल्स में इज़ेव्स्क के सर्जन व्लादिमीर कामशेव ने कहा, हम 100% आश्वस्त थे, जिसके बाद उन्होंने सर्जरी का फैसला किया। लेकिन जब सर्जरी करने लगे तो डॉक्टर्स की आंखें फटी की फटी रह गई। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि वो शख्स जानलेवा बीमारी कैंसर से नहीं जूझ रहा था, बल्कि उसके फेफड़ों में पौधा उगाया था। मेडिकल स्टाफ का मानना है कि मिस्टर सिडोरकिन ने किसी बीज को अंदर ले लिया होगा, जिसके बाद में उसके फेफड़े के अंदर एक छोटा सा पौधा उगाया। तो अगली बार आप भी खाते समय सावधान रहें, कहीं आप भी कोई बीज न निगल लें और बाद में वो पौधे का रूप ले ले। मजाक कर रहे हैं, लेकिन थोड़ी सावधानी बरतें, क्योंकि कब ये छोटा सा बीज निगलना आपके लिए मुसीबत बन जाए और आपके अंदर भी पौधा उगाए, किसको पता। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही चैनल को subscribe करना ना भूलें।